हेल फ्रेंट्स मैं हूँ सनमय प्रकाश और आप देखे हैं यूट्यूब चैनल सरकारी जौब म्यूज ये 25 और 26 नौबर 2020 के इंपोर्टेंट करेंट वर्स कोशन से है PD पर अबलेबल है विद नोर सेमस की हुए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जागा या आप इसे वीडियो खात मोरे से ठीक पहले मेरे बगल में जो डाउनलोट कर लिंक आता है वहां से ले सकते हैं तरह तरह के कोशन है बहुत ही इंपोर्टेंट जैसे केंद्र सरकार ने लक्सुई विलास बैंक का विले कर दिया है किस इंटरनेशनल बैंक में चक्रवाती तूफान जो आया है निवार वो कैसे आया क्या एफिक्ट है इसके लावा जो चाइनीज एप 43 उस पर बैन लगा है किंद्र सरकार ने किस कानून के तहत और इसे चीनी कंपनी जो अलीबाबा है इंटरनेशनल कंपनी है उसको कितना नुकसान हुआ है इसके बाद है लैंड लैंड फोन से मोबाइल कर से समय एक खास डिजिक लगाना होगा किंद सरकार ने फैसला किया है तो क्यों किया है क्या effect होगा इसका इसका लवा है किंद सरकार ने किस एप का अंतराष्टिय संस्क्रन पेश किया है उत्रप्रदेश में जो धर्मांतरन को लेकर ओर्डिनेस पास किया गया है उसमें क्या सजा का प्रावधान है क्या इस्तिती होगी बिहार विधानसव में स्पीकर चुने गये हैं भारत का पहला मौस गार्डेन यानि काई का बगीचा वो कहां पर ओपेन हुआ है इसका लवगा कौन सा देश है ऐसा जिसने ओपेन एसकाई ट्रीटी से और अपचारिक रूप से वो अलग होने के घोशना कर दिये उससे क्या होगा इंटरनेशनली अमेरिका, रूस, उसके सम्मन्द कैसे होने जा रहे हैं फैसला किया है आंसरोगा DBS Bank इंडिया लिमिटेड इसको शॉर्ट में करते है DBIL ओके, देखिए 25 नौबर 2020 को प्रधामतिन नरेंद मोदी की अधेक्ष्टा में केंदरीय मंत्र मंडल ने ये फैसला किया है तो देखिए, हाली में आर्बियाई ने आपको पता हो कि लक्ष्ट विलास बैंक पर मोरेटोरियम लागू किया था और इसके बोर्ड ऑफ डायेक्टर को भंग करके केंदरा बैंक के जो पूर्व करकारिया देख्ष थे टी एन मनोहरन तो उनको 30 दिन के लिए एड्मिनिस्टेटर निव्ट किया था तैनात किया था और लक्ष्ट विलास बैंक की जो फाइनिशिल कंडिशन है बहुत ही खराब हो गए थी तो इसके बाद आर्बियाई ने क्या किया कि लक्ष्ट विलास बैंक का विले डीबियस बैंक के साथ करने के लिए एक योजना त्यार की और उसको गब्मेंट के पास भीया था तो उसी प्रस्ताव को किंद्री मंत्री मंडल ने यानि सेंटरल कबिनेट ने मजूद कर लिया है और नय फैसले के बाद भी होगा कि लक्षुन विलास बैंक के जो जमा करता है जो डिपोजिटर्स है उन पर जो निकासी के सीमा लगी हुए थी 25,000 की एक महिने में उसको अब खत्म कर दी गई है तो ये डीबियस बैंक है क्या डीबियस इंडिया लिमिटर देखिए ये जो कंपनी है आईए काफी साल पहले The Development Bank of Singapore Limited के नाम से जानी जाती थी बाद में इसका नाम बनला गया था डीबियस कर दिया गया था और सिंगापुर सरकार ने 16 जुलाई 1968 को इसको अस्थापित किया था ये एक financial company है banking company है इसको RBI से license प्राप्त है यहाँ पर bank चलाने के लिए और Asia का एक प्रमुख financial services group है और 18 देशों के बाजार में इसकी उपस्तिती है मुखेले सिंगापुर में है और वहाँ के share बाजार में भी ये listed है ये तो ये की important बात है क्योंकि लगतार सरकार जो है अभी तक विले हम लोग देख रहे थे कि जो भी सरकारी उपकरम है बैंक हो उसका हो रहा था और अब ये अलग तरह का मर्जर देखने को मिला है बैंकों का अगला कोशन लेते हैं चक्रवाती तूफान निवार ये नाम अब धिहान रखना क्वेसित कहेंगे भारत से टक राया है लेकिन उसका जो केंदर स्था वो कहां पर था आंसर गा पुदू चेरी आप मेरे बगल में IMD यानि इंटर मेटरलोजिकल जो डिपार्टमेंट है उसका ANI ने ट्वीट किया है उसके उसके बयान को और चक्रवाती टूफान का काफी बड़ा असर तमिल नाडू में भी हुआ है और देश के अलगल हिस्तों में उसकी बारिश भी हुई है स्पीड कितनी थी जो टूफान है उसका 120 से 130 किलोमेटर जैसा कि IMD का कहना है अब अलग अलग जगर अलग अलग लिखाओ तो अलग बात है लेकिन IMD में होता है उसने जो बताया में वही मानना होता है तो यह सवाल उखता है कि निवार नाम इस तूफान का किस ने दिया है देखे ये इरान की ओर से सुझाय गया था ये नाम और ये 2020 में उत्तर हिंद महासागर से उठे जो चक्रवात है उसके लिए उठने वाले जो चक्रवात है उनकी नामों की सूची से तैयार किया गया है निवार का मतलब होता है रोक थाम करना और अभी हाली में 22 नॉवंबर को सुमालिया में जो चक्रवाती तूफान आया था उसका नाम था गती तो उसको भारत ने सजिट किया था ये नाम ठीक है और ये सवाल उठता है कि हिंद महासागर में तूफान के नाम कैसे तैय होते है तो देखिए इस हिंद महासागर छेतर के जो आठ देश है जैसे भारत, पकिस्तान, श्रिलंका, बंगलदेश, मालदीव, म्यांगमार, उमान और थाइलेंड तो ये सब मिलकर नाम रखते हैं नाम सुझाते हैं ये सन 2000 से लिकर 2004 के बीच में ये शुरू हुआ था और लिष्ट बनाते हैं जैसे के इसी देश में तूफान पहुँचता है तो उसका नाम उस लिष्ट में जो सबसे पहले होता है उसको डाल दिये जाता है तो इसे नाम से अच्छा रहता है पहचानना ज़रूरी होता है और चक्रवाती तूफान कैसे बनता है देखे यह जो सिलसिला है चक्रवाती तूफान बनने का वो समुद्र के गर्म छेतर से शुरू होता है गर्मी से हवा गर्म जो है वो बहुत तेज से उपर उखती है और दाप का छेतर बन जाता है वहाँ प्रिशर बन जाता है नीचे तो चात्रव की हवाएं वहाँ पर आती है और फिर वो चक्रवात बनती है और उपर उखती है और यही जो है इफेक्ट करता है मुस्लाधार बारेश, तूफान, तेज हवा यह सब इफेक्ट होता है और खास दौट पर जो देखा गया है कि बंगाल की खाड़ी में काफी ज़्यादा और मजबूत वो तूफान उठते हैं उसकी तुल्ला में अगर देश के दूसरे भाग में कहें और अब सागर की ओर तो हाँ चक्रवाती तूफान वो कमजोर होते हैं और बहुत ज़्यादा नहीं होते केंदर सरकार ने 43 चानीज एप को किस कानून के तहत प्रतिबंदित किया है मुझे लगता है सबको पता होगा आंसर आंसर है Information Technology Act ठीक है तेकि भारत चीन के बीच में अभी LSE पर stand-off चल रहा है उसी दोरान एक decision लिया है केंदर सरकार ने किस मंत्रा ने बैन किया यह जो बैन है वो किया है सूचना प्रद्रकी की एट यानि Information Technology Act के जो section 69A के तहत Ministry of Electronics and Information Technology जिसके मंत्री रविशंकर प्रसाद है तो उसने इस मनिश्टरी ने यह बैन किया है तो कितने Chinese app को बैन किया जा चुका है तो देखिए जब से इंडिया चाइना का जो LAC पर stand-off हुआ है अर्मी का उस सब के बाद से अभी तक नौ यानि जब तक मैं यह वीडियो दे रहा हूं तब तक 220 संख्या हो गई है तो यह 24 नौबर को जो एप मैं किये गए है 43 ताजा ताजा उसमें से 14 जो है डेटिंग एप है 14 आठ गेमिंग एप से है और 6 जो है बिजनेस एप है और एक इंटर्टेंडमेंट एप शामिल है और किंद सरकार का यह कान है कि इससे देश की एकता अखंडता और सुरक्षा और सबको खतरा था और इसलिए यह किया गया है यहां खास पॉइंट यह है इस बाहन में कि चाइनेज जो बिजनेस मैन है जैक मा उनकी कंपनी है अलिबाबा उसके चार इंपॉर्टेंट एप शामिल है इन चारों के अलावा बाकी बहुत कम लोग यूज करते हैं लेकिन इनके जो चार अलिबाबा के जो एप है वो काफी एफेक्टेट हुए है तो इस तरह से इंडिया जो है वो मेजर चाइनीज कंपनी है अलिबाबा उसको एक तरह से टार्गेट करना शुरू कर दिया है अब मुक्त और पर जो एप बैन हुए है उसमें जैकमा के जो कंपनी अलिबाबा वो उसका जो एक है अलिएक्स्प्रेस वो काफी जो छोटे कारोबारियों में पॉपलर भी था अलिएक्स्प्रेस नाव का वो बैन हो गया उसकी वेबसाइट भी अब बैन कर दी गहीं सिर्फ एप ही नहीं ओके अलिएक्स्प्रेस ओके तो इसके वज़ा से जो अलिबाबा कंपनी है उसको बिलियन डॉलर के बिजनेस का इफेक्ट होने जा रहा है या कहीं कि हो चुका है देखिए अलिबाबा जो कंपनी है वो चाइनेज मल्टी नेशनल कंपनी है जो की स्पेशलाइजड है इकमार्स, रिटेल, इंटर्टेन्मेंट, टेक्नलोजी में और यह काफी बड़ा उसका करवबार है दुनिया के बहुत सरदेशों में रूस में एशिया में तो है ही यूरोप में खुसी रही है वो कंपनी तो एक तरफी काफी ज़्यादा उसका इफेक्ट है और आप हो बतार हो कि अलीबाबा ने वर्ष दो हजार बीस से पहले तक काफी इन्वेश्टमेंट यहां पर किया है बहुत सारी कंपनियों में उसने इन्वेश्टमेंट किया है जैसे अगर हम बात करें भारत में तो जो प्रमेंट प्लेटफर्म है पेटियम उसमें इन्वेश्ट किया हुआ अलिबाबा ने रेश्टोरेंट एग्रिगेटर और फूड डिलिवरी सर्विस है जो मैटो इसके लाव जो इग्रोसरी है बिग बास्केट उसमें अर्बो रुपे के इन्वेश्टमेंट इसमें अलिबाबा कंपनी या जो चाइनीज कंपनी उसने किया हुए तो दीरे दीरे एक तरसे देख रहे हैं कि जैसे जैसे मतों इंडिया चाइना के बीच में एक तरसे जब चाइना नहीं मान रहा है तो एक जटका इंडिया की तरफ से देखने को मिल रहा है मकसद क्या है टोटल इस बैन होने का वही है कि आप सोल्जर्स को पीछे करिए एक तरसे यह इशारा है साफत और पर सरकार नहीं कह रही है सरकार का तो यह काना है कि इससे देश की एकता अखंडता को काफी इफर्ट हो रहा था लेकिन जो पीछे की बात है मीडिया रिपोर्ट्स में है वो यह कही जा रहे है और जो मीडिया रिपोर्ट्स आई है इंटरनेशनल अकबारों की उन सब के अनुसार चीन जो है वो लदाक में तो प्रॉब्लम किरेट करी रहा है वहाँ इस्टेंड ओफ चली रहा है इसके अलावा डोकालाम में जो कि भूटान और इंडिया के बीच में है डोकालाम वहाँ भी उसने एक तरह से चाइनेज बिल्डप शुरू कर दिया है और बहुत सारे ऐसे जगह देखने को मिले है इंडिया चाहिन आप बॉर्डर पर कि रडार भी अस्थाफित कर दिया है तो इसी थी थोड़ी तनावपूर्ण है इसलिए ये किया गया है अगला कोशन लेते हैं उसे पहले बता दूँ कि 2020 का अगला कोशन लेंडल नमबर से पहले कौन सा अंक 15 जनवरी 2021 से अनिवारे होगा डायल करना आंसर होगा जिरो दिखे ट्राई यानि टेलफॉन रेगलर्टी अथर्टी ऑफ इंडिया उसकी सिफारिश पर दूर संचार्य भाग ने यानि टेलकॉम डिपार्टमेंट ने इसको लागू करने का फैसला लिया है और सभी जो फिक्स लाइन है उसे मोबाइल पर फोन करने के लिए पंद्र जन्वरी 2020 से जो मोबाइल नंबर होगा उससे पहले जरो लगाना अनिवार होगा लेकिन अगर आप फोन कर रहे हैं लेडान लाइन से भाइन भाइल में तभी करना पड़ेगा दिरसल देखे क्या है कि अभी 10 उंकों का मोबाइल नमबर होता है आने वाले वक्त में ये मोबाइल नमबर जो है और ज्यादा जुरूरत परेगी तो इसको 11 नमबर ऐसी करने की आगे प्रक्रिया चल रही है समामना जताई जा रही है ऐसा इसलिए इसको किया गया है अगला कुछ लेते हैं केंदर सरकार ने 23 नमबर 2020 को किस एप का अंतराष्टी संस्करण पेश करने की गोशना की है लॉंच कर दिया है आंसर गो उमंग एप ओकी ये जो है वो विदेश जाने वाले जो भारतिये परटक हैं प्रवासी भारतिये हैं और भारतिये जो अंतराष सिंगापोर, नीजिलाइड इन सब में अबलेबल होगा जैसे EPFO, LPG, IMD, PF जैसे बहुत सारी जो सरकारी योजनाय हैं लाव है उन सब का लाव वो वहीं से उठा सकेंगे अगला कोशन लेते हैं उतरप्रदेश कैबिनेट ने एक अध्यदेश पारित किया है मजूरिदी है अध्यदेश का नाम है विधी विरुद्ध धर्म सम परिवर्तन प्रतिशेद अध्यदेश 2020 तो इसके तहत कितने साल की सजा का प्रावधान है मतलब अगर ये कानून आप तो उरते हैं तो क्योंकि अध्यदेश लागू होते ही वो कानून बन जाता है शिक्स मन्त के लिए आंसर होगा 10 साल ओके तो ये जो ओडिनेंस है उसके मुखे बातें क्या-क्या है वो भी एक बार बदा दूँ आपको तो आप मेरे बगल में देख रहे हैं लालच जूट पोलकर या जोर जबर्दस्ती थे किया गया धर्म परिवर्तन या शादी के लिए किया गया धर्म प संगेठनों के खिलाफ करभाई की जाएगी है धर्म परिवर्तन के साथ अंतरधार्मिक शादी कराने वालों को साबित करना होगा कि वो इस कानून को उन्होंने नहीं तो रहा है अच्छा लड़की का धर्म बदल कर अगर शादी की जाती है तो उसको शादी माने नहीं किय जाएगा मतलब माना ही नहीं जाएगा कि वो कोई शादी हुई है जबरदस्ती प्रलोभन से किया गया जो धर्म परिवर्तन है वो संगे और गैर जमानती अपराद होगा कानून तोरने पर क्या सजा होगी तो देखे इस कानून को तोरने पर कम से कम 15,000 रुपए का जुर्मा और तीन से लेकर 10 साल तक सजा का प्रावधान रखा गया है धर्म परिवर्तन के लिए तैशुदा फॉर्म भरकर दो महीने पहले DM को ये देना होगा मतलब अगर धर्म परिवर्तन करना है किसी को तो दो महीने पहले बताना होगा तो ये प्रावधान किये गया है और देख विधान सभा का स्पिकर किसे चुना गया है आंसर होगा विजय कुमार सिन्हा उनको चुन लिया गया है अधिक ये राज में आपको बता दूँ कि 51 एर के बाद यानि 1969 के बाद स्पिकर पद के लिए चुना हुआ है ये अलग बात है ओके जी कि हमेशा ये होता था सर्वस्व समती से चुन लिया जाता था लेकिन अभी चुनाओ की नौबत आई है चुना हुआ है स्पिकर का विधान सभा में तिरपन साल के हैं अभी जो चुने गया है स्पिकर और लखी सराय से लगतार तीसरी बार भाजपा के विधायक बने हैं इस पार तीसरी बार विधायक बने और मंत्री भी पहले रह चुक हैं विजय सिन्हा आगे बरते हैं और अगला खुश लेते हैं राजसभास सदस से अहमद पटेल का निधन हो गया 25 नौबर 2020 को तो किस पार्टी से नेता थे आंसरों का कॉंग्रेस गुजरात से राजसभास सदस थे और कॉंग्रेस के काफी कद्दावर नेता थे बहुत मजबूत पिलर थे पिलर माने जाते थे अधिके 2001 से सोनिया गांधी के राजनेतिक सलाकार थे वो वर्ष 2001 से और 71 वर्ष की उम्र में उनका निधन हुआ है एक अक्टूबर को उनको करोना पॉजिटिव पाया था इसके बाद हॉस्पिकल में भरती हुए थे बाद में शरीर के कई सारे अंगों ने काम करना बंद कर दिया उसके बाद उनकी मौत हो गए उनका जन्म हुआ था 21 अगस्त 1949 को गुजरात के भरूच में और पतेल मितलब आमद पतेल की गिंती जो है कॉंग्रेस के काफी ताकतवर नेताओं में होती थी लेकिन वो कभी सरकार के हिस्सा नहीं रहे मैं तो कॉंग्रेस की जब भी सरकार रही तो कभी मंत्री उगर नही रहे हाँ संसद हमिशा रहे और गांदी परिवार से काफी नज्डीक रहे अपको बतहरों कि मातए 28 साल की उम्र में उने स्टाटर में वो संसद अगार गानदी के समय आपके आसपास, घरों के आसपास,늦 जम जाता होगा हरा हरा, वो, तो वो किस जिले में स्थापित किया गया है हिंवे से, आंजवा ने नीताल, एक आप्र में हाली में, बेस नॉम्बर का इसका शुभारम किया गया, और गाटन किया गया पार्क का, और जो जल्ब पूरुश माने जाते हैं डक्र राजन सिंग तो उन्होंने इसका इसकी शुरुवात की ओके अप्रूबल 2019 में मिल गया था लेकिन अब जो है फाइनल हो गया है बहुत तरह की प्रजातियां है वहां काई की मॉस की ओके तो यह मॉस गार्डन है एक इंपर्टेंट बात ओके चली आगे भरते हैं अगला कोशन लेते हैं अंतराष्टी महिला हिंसा और मुलन दिवस यह कब मना जाता है आंसर होगा 25 नौबर ओके यह दिवस जो है पूरे विश्व में महिलाओं के खिलाब जो हिंसा और उसको रोकने के लिए मना जाता है और सभी तो राष्टी संग के यह दिवस घोशित है ठीक है आगे बरते हैं अगला कोशन है पुलिस जंडा दिवस कब मना जाता है आंसर होगा 23 नौबर ओके खास्तरपु उत्तरप्रदेश में मना जाता है क्योंकि उनिस्व बावन में 1952 को भारत के जो प्रदम प्रधान मंत्री थे जवाहलाल नहरू तुर्णों ने उत्तरप्रदेश पुलिस को पुलिस धोज प्रदान किया था अगला कोशन लेते हैं किस देश ने मुक्त आकाश निगरानी संधी यानि उपन एसकाई ट्रिटी से आपचारिक रूप से खुद को हटा लिया है आंसर होगा अमेरिका अमेरिका ने हटा लिय है तेकि 22 नौबर को अपचारिक रूप से अलग होने की घोशना किये हाला कि इससे पहले 21 माई के आसपास मैंने आपको पहले भी बता था अमेरिका नहीं यह ऐलान किया था कि वो अलग हो जाएगा लेकिन आब अपचारिक रूप से इस ट्रिटी से अलग हो गया है और इस इसमें शामिल थे ओके और 2002 में यह संधी लागू हुई थी क्या था इस कता है इस ट्रिटी कता है यह संधी कता है इसमें यह था कि एक देश जो है दूसरे देश के ऊपर से मिलिटरी एक्टिविटी की जाँच कर सकता है हवाईजाज अपनी भेज के बीना वेपन का हवाईजाज होगा प्लेन होगा जो कि उसमें निगरानी सेंसर लगे होंगे और वो जाँच परताल कर सकेगा कि दूसरे देश में क्या चल रहा है यह ऐसा आपसी अंडरिस्टें अपनी तयारी कर सकता है तो इस इस्तिति से बचने के लिए यह ट्रीटी हुई थी कि कोई भी देश एक दूसरे देश के उपर जा सकता है सिंसर लेकर ओके तो अब अमेरिका इससे हट गया है अमेरिका का कहना था कि रूस इसको नहीं मानता है बहुत सारे एक्टिविटी कर रहा है हम निग्रानी नहीं कर पा रहें एक और यह भी बात है कि आज कल तो सेटिलाइट से सारी निग्रानी हो जाती है तो हवाई जाज उपर भीजने की ज़रूत क्या है आगे बढ़ते हैं अगला कुष्ण ने आशिष राय का निधन हो गया चोविस नोवर दोहजर बीस को तो किसली जाने जाते थे क्या काम करते थे आंसर ए टीवी अभिनेता थे 55 यर के थे किड्नी फेल होनी की वाज़ेसे मुंबई में उनका निधन हो गया ओके और ससुरा अगला कुष्ण ने राश्टी विधी तिवर्स यानि नेशनल लौड ए कब मना जाता है इसका आंसर होगा 26 नौवर क्यों क्यों कि 26 नौवर 1949 को समिधान सभा ने भारत के समिधान को सुईकार किया था जो की बाद में ये 26 जन्वरी 1950 को समिधान लागू हुआ तो दोस्तों ये था important current force कैसा लगा जोरूर पता ना PDF अबलेबल हो गया है मेड़े बगल में तो download पर click किजिए और download कर लिए या आप इसे इस वीडियो के description से भी download कर सकते हैं वहां और भी PDF अबलेबल है 2020 के अब तक का भी current force है वो भी ले सकते हैं और हजी लोगों ने subscribe नह साथ उन बिले का दुमाना मत भूलना